दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान पर्यटन स्थल से पूछे गए प्रश्न जितने भी आप देख रहे हैं यहाँ पर पूरा व्यापम पीएससी जितने भी एग्जाम है पूरा पूछा गया है, जितने भी है सभी व्यापम पीएससी में पूछा गया है। इसके बाद हम टेस्ट सीरीज के रूप में देखेंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो सबसे पहले आपको वन लाइनर क्वेश्चन करा देता हूं, उसके बाद पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट देना जरूरी है और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। आज आपका महा एपिसोड रहने वाला है। जी हाँ, आपने सही सुना है, बिल्कुल महा एपिसोड रहने वाला है। हॉस्टल वार्डन के 500 से अधिक पद, उसी प्रकार लेबर इंस्पेक्टर के 34 पद, एसआई मेंस के लिए आपका हो जाएगा 975 पद, जिसका एग्ज़ाम 3 से 4 दिन बचा है, यानी कि आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है। आप लोग तैयारी ज़रूर कीजिएगा, आपको पूरा में पूरा नंबर लाना है। छत्तीसगढ़ में बहुत सारे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जिसमें पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके विगत वर्षों से जितने भी सभी प्रश्न पूछा जा रहा है। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान जो आपके आगामी एग्जाम व्यापम और पीएससी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, आप सभी का पिछले वीडियो में मेरा परफॉर्मेंस आप सभी का अच्छा लगा। आप लोग ऐसे ही कमेंट करते रहिएगा, वीडियो को लाइक करते रहिएगा। आप सभी ने पार्ट फोर वीडियो तक काफ़ी वीडियो को पसंद किया है, तो पार्ट फाइव वीडियो आपका शाम तक मिल जाएगा। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान जो आपके व्यापम पीएससी में पूछा गया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से जाइएगा, पहले इस वीडियो को SUBSCRIBE कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि अधिक स्टूडेंट पास यह वीडियो पहुंच सके और दो से तीन बार इस वीडियो को अच्छे से याद कर लेना। ठीक है, क्लियर हुआ? चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सिद्धेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? जो सिद्धेश्वर मंदिर है आपका पलारी में स्थित है, CGPSC में पूछा गया है। उसी प्रकार गंधेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? सिरपुर में है। याद कर लीजिएगा, जितने भी आप सभी को करा रहा हूँ मंदिर वगैरह से सभी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, मंदिर से, तीर्थ स्थल से, पर्यटन स्थल से, सभी के सभी प्रश्न आप पर व्यापम पीएससी में पूछा जा रहा है। मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया जल्दी से जाइएगा SUBSCRIBE कर लीजिएगा। उन सभी विद्यार्थियों को जो लोग SUBSCRIBE किए हैं उसी को मैं नोटिफिकेशन भेज रहा हूँ, यानी कि उन्हीं को अब से उन्हीं को यह वीडियो दिखने वाला है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। डिडनेश्वरी देवी पूजित मंदिर कहाँ स्थित है? जो डिडनेश्वरी देवी मंदिर है आपका मल्हार में है, सीएमओ 2019 में आया हुआ है। उसी प्रकार बात करें तो छत्तीसगढ़ का लक्ष्मण मंदिर कहाँ स्थित है? सिरपुर में। देखिए दोस्तों, आप सभी को यह वीडियो कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ऐसी और भी वीडियो आप मेरे पास बहुत सारे हैं, और भी ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो पार्ट टू वीडियो लेकर ज़रूर आऊँगा। अगर पार्ट वन वीडियो में अच्छा खासा कमेंट वगैरह या परफॉर्मेंस आप लोगों को अच्छा रहता है, पार्ट टू वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा।
ठीक है, चलिए कहाँ तक क्लियर हो गया था? पहला, दूसरा, तीसरा तक। चौथा देखते हैं, छत्तीसगढ़ का लक्ष्मण मंदिर कहाँ स्थित है? सिरपुर में है। कहाँ स्थित है? सिरपुर में, 2018 में पूछा गया है। ठीक है, चलिए इसके बाद राजीव लोचन मंदिर गर्भगृह किन की प्रतिमा है? विष्णु मंदिर, CGPSC में। पताल भैरव मंदिर और भागेश्वरी मंदिर कहाँ है? सूरजपुर में। छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना मंदिर कौन सा? देवरानी जेठानी का मंदिर कहाँ स्थित? ताला गांव में। कहाँ है? ताला गांव में। ठीक है, ताला गांव में स्थित है देवरानी जेठानी का मंदिर। ठीक है, ताला गांव में। तो छत्तीसगढ़ सर्वाधिक प्राचीन मंदिर कौन सा है? ताला गांव, ये आपका देवरानी जेठानी का मंदिर है। पतेलेश्वर मंदिर स्थित है मल्हार में। जितने भी सभी व्यापम पीएससी में पूछा गया सभी क्लास में कराऊंगा आपको, सभी का सभी क्लास। तो पतालेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? मल्हार में, सीजी व्यापम 2016। महिषासुर मंदिर विशिष्ट मूर्ति कहाँ स्थित? डीपाडीह बलरामपुर में, सीजी व्यापम। और सबसे पहले बात आप सभी को कहना कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़ा है तो व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाएगा, क्योंकि वहाँ आपको पूरा पीडीएफ मिल जाता है आपको। ठीक है, इसका पीडीएफ मिल जाएगा, सभी जानकारी मिल जाएगी, कौन सी वैकेंसी आ रहा है कौन सी नहीं आ रहा है, सभी जानकारी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएगा। साथ ही और भी वीडियो देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया, जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर से। यहाँ पर बारहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध जैन मंदिर, ये आपका भांडोल देव कहाँ स्थित है? आरंग में। जैन मंदिर कहाँ है? आरंग में, CGPSC 2016 में। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा राउत बाजार कहाँ लगता है? बिलासपुर में। ठीक है, मैन पाट किस वर्ग का पर्यटन स्थल है? प्राकृतिक नड्डापल्ली गुफा बीजापुर जिले में स्थित है। नड्डापल्ली की गुफा कहाँ है? बीजापुर में। आवापल्ली बीजापुर। एशिया का दूसरा सबसे बड़ा चर्च कहाँ है? कुनकुरी में। जितने भी सभी मैं क्लास करा रहा हूँ, थ्योरी है, वन लाइनर क्वेश्चन है, टेस्ट सीरीज चल रहा है, सभी के सभी आपके विगत वर्षों के क्वेश्चन पेपर है जो कि बार बार आपके एग्जाम में आते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से जाइएगा, वीडियो को लाइक करके रख लीजिएगा। ठीक है, ऐसी ही लेटेस्ट अप न्यूज़ आप सभी को मिलते रहेगा डेली के डेली क्लास। अगर इस वीडियो में अच्छा खासा काफ़ी परफॉर्मेंस मिलता है मुझे तो पार्ट टू वीडियो लेकर आऊँगा, अवश्य लेकर आऊँगा। अच्छा खासा अगर इसमें कमेंट बॉक्स में कमेंट आ रहा है, वीडियो अच्छा खासा चलता है, लाइक आता है, पार्ट टू वीडियो जरूर लेकर आऊँगा आप सभी के लिए। चलिए यहाँ तक क्लियर हुआ। आवापल्ली गुफा बीजापुर। एशिया का दूसरा और सबसे बड़ा चर्च कहाँ है आपका? कुनकुरी में। गर्म पानी का झरना जिसे ताता पानी कहा जाता है बलरामपुर में स्थित है दोस्तों। कहाँ है? बलरामपुर। कुटुमसर की गुफा किस जिले में स्थित है? बस्तर में, सीजी व्यापम। चितवा डोंगरी की गुफाएं स्थित है कहाँ? राजनांदगांव में। लव कुश के जन्म स्थल के रूप से प्रसिद्ध कहाँ है? तुरतुरिया मंदिर। ठीक है, कहाँ है? तुरतुरिया मंदिर। ठीक, इसके बाद हम पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, सभी प्रश्न व्यापम पीएससी में पूछा गया है। ठीक है, तो गुरसेल घाटी किस जिले में स्थित है? नारायणपुर। ऐतिहासिक ग्राम ताला किस नदी? देखिए ताला यानी कि मनियारी नदी, डायरेक्ट है ताला गांव मनियारी नदी यानी कि देवरानी जेठानी का मंदिर स्थित है। ठीक है, पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेते हैं दो तीन, उसके बाद पूरा टेस्ट क्लास चलेगा, ठीक है। टेस्ट क्लास में सभी को जुड़ना है और सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। ऐसा नहीं है कि आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो चुपचाप बैठना नहीं है, ठीक है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो गधे के तौर पर नहीं बैठना, मुझे अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप लोगों को परफॉर्मेंस इस वीडियो में नहीं आता तो पार्ट टू वीडियो नहीं देखोगे, ठीक है। मैं पार्ट टू वीडियो नहीं लेकर आऊँगा आपके लिए छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान से, मैं बार बार वही बोल रहा हूँ, ठीक है। छत्तीसगढ़ में, एक मिनट ना, छत्तीसगढ़ में प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा से महाशिवरात्रि तक चलने वाले राजिम कुंभ मेले का नाम सरकार ने परिवर्तन कर क्या रखा है? तो राजीव मांगी पुन्नी मेला जो 2021 में यहाँ पर चेंज किया गया, इसको याद रखना सबसे महत्वपूर्ण है, इसीलिए मैं अपडेट करके लाया हूँ, ठीक है। न्यू अपडेट करके लाया हूँ इस वीडियो को, अपडेट है पूरा, बिल्कुल अपडेटेड क्लास है ना, अपडेट है पूरा। देखिए छत्तीसगढ़ में प्रसिद्ध माघ पूर्णिमा से ही महाशिवरात्रि तक चलने वाला राजीव कुंभ मेला को किस नाम से सरकार ने परिवर्तन किया है? तो राजीव कुंभ मेला जो अभी चल रहा था माघ पूर्णिमा महाशिवरात्रि के नाम से, उसको राजीव मांगी पुन्नी मेला में चेंज किया है। कौन सा? राजीव मांगी पुन्नी मेला। कमेंट में लिखिएगा जरूर, इसको कमेंट में लिखिएगा तब मैं आपको आगे बढ़ूंगा वीडियो में। चलिए जल्दी से कमेंट करके लिखिएगा वहाँ पर राजीव मांगी पुन्नी मेला। उसी प्रकार आपका छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है 2021 में? तो सिरपुर में। क्या बताएंगे आप? सिरपुर में, ठीक है। चलिए छत्तीसगढ़ के, एक मिनट ना, इसके बाद पूरा हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, जितना भी है सभी पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट, आप तैयार हो जाइएगा टेस्ट के रूप में, ठीक है। टेस्ट देना ना भूलिएगा जल्दी से, अगर आप लोग तो अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं दोस्तों, टेस्ट जरूर ज्वाइन कीजिएगा ना। टोटल तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाला हूँ टेस्ट के तौर पर। तो छत्तीसगढ़ के संस्कार धानी एवं गुप्त प्रयाग किस जिले में है? तो शिवरीनारायण जिले में। कौन से जिले? शिवरीनारायण में, ठीक है। अब आप सभी का होता है एमसीक्यू स्टार्ट, ठीक है। चलिए आप सभी का एमसीक्यू स्टार्ट हो जाता है। ये पहला आंसर मैं आपको दिखा दिया हूँ, इसके बाद मैं पूरा आंसर आपको नहीं दिखाऊंगा, डायरेक्ट आप मैं टेस्ट लूँगा अब मैं, ठीक है। जिसको भी मालूम है फटाफट कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा, और सबसे पहले मैं कह रहा हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा आप। चलिए यहाँ तक हो गया क्लियर। वो आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में मिल जाएगा। जितना भी अभी मैं आपको वन लाइनर क्वेश्चन कराया हूँ सभी व्हाट्सएप ग्रुप में आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में मिल जाएगा, जाके आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ से हम टेस्ट स्टार्ट करते हैं। सभी को सभी ज्वाइनिंग कर लीजिएगा ना आप, पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चलेगा इधर, पूरा पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चलेगा, ठीक है। चलिए पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चलेगा, फटाफट कमेंट करना स्टार्ट करना। अब पहला का आंसर आपको मैं बता दिया हूँ, स्वामी विवेकानंद सेवा आश्रम स्थित है आपका रायपुर में, जबकि निम्न में कौन सा छत्तीसगढ़ का खजुराहो कहा जाता है? तीस सेकंड का आपको बिल्कुल समय दिया जा रहा है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा छत्तीसगढ़ का खजुराहो किसे कहा जाता है? लक्ष्मण मंदिर, भोरमदेव, दंतेश्वरी, राजीव लोचन मंदिर। फटाफट कमेंट करना स्टार्ट करें। यहाँ पर मैं आप सबको तीस सेकंड का समय दिया गया, जल्दी से फटाफट कमेंट करना स्टार्ट करें। जितने भी बच्चे एक बार जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं, जल्दी जल्दी आंसर दीजिएगा फटाफट। बहुत सारा क्वेश्चन करना है हमको, तीस तीस प्रश्न करना है। उसके बाद आपका कंप्यूटर की क्लास होगी ना, नेक्स्ट टाइम आपका कंप्यूटर की क्लास लगने वाली है। हाँ, कंप्यूटर का क्लास होगा अभी हाल ही में शाम पाँच बजे। चलिए कितने लोगों का आंसर आया है? छत्तीसगढ़ का खजुराहो किसे कहा जाता है? भोरमदेव, बिल्कुल सही आंसर। कितने लोगों का आंसर आया जल्दी से कमेंट करने स्टार्ट करिए, फटाफट कमेंट करें यहाँ पर जल्दी से। कितने लोगों का आया? लक्ष्मण मंदिर, भोरमदेव, दंतेश्वरी, राजीव लोचन मंदिर। क्या आएगा? बी भोरमदेव मंदिर, बिल्कुल सही है, भोरमदेव मंदिर। पहला आपका क्या है? रायपुर, रायपुर, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसका आंसर कितने लोगों के पास है। पर्यटन के उन्नयन के लिए छत्तीसगढ़ शासन द्वारा निम्नलिखित कौन से उत्सव आयोजित किए गए? छत्तीसगढ़ शासन द्वारा निम्नलिखित उत्सव कौन सा आयोजित किए गए? भोरमदेव उत्सव, नगपुरा उत्सव, सिरपुर उत्सव या वारासुर उत्सव। जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट करें ना यहाँ पर। बिल्कुल आंसर सही आया है सिरपुर, बिल्कुल सभी लोगों का आंसर आ रहा है सिरपुर, बिल्कुल सही है सिरपुर पर। चलिए हम चलते हैं, बिल्कुल सही है। कबीर पंथ का धर्म स्थल निम्न में कहाँ इसे? दामाखेड़ा में ना। चलिए इसको छोड़ दीजिएगा, यहाँ इसका बताइएगा। पांचवा का आंसर आप लोग बताइएगा कि राज्य के किस जिले में तपोभूमि नामक पर्यटन स्थल स्थित है। तीस सेकंड का समय दिया है, फटाफट कमेंट करना स्टार्ट करें। जितने भी बच्चे एक बार जुड़ चुके हैं और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं बार बार बोल रहा हूँ, बिल्कुल फ्री क्लास लेकर आता हूँ, आप सभी के लिए मेहनत करता हूँ, इतना मेहनत करता हूँ कि सभी सब वेगट के लिए और सिलेक्टेड क्वेश्चन रहता है, ठीक है। क्या आएगा आंसर? बिलासपुर, रायपुर, महासमुंद या कवर्धा। फटाक से कमेंट करें ना। कितने लोगों का रायपुर आ रहा है? तमोभूमि, तपोभूमि नामक पर्यटन स्थल रायपुर। कितने लोगों को रायपुर आया? बिल्कुल सही है। चलिए इसका बताइए क्या आएगा। छत्तीसगढ़ का एकमात्र जैन तीर्थ स्थल नगपुरा में निम्नलिखित किस जिले में स्थित है? सरगुजा, दुर्ग, रायपुर या कोरिया। फटाक से कमेंट करें ना। छठवा का आंसर क्या आएगा जल्दी से कमेंट करके बताइए। छठवा का, छठवा का आंसर क्या आएगा? बिल्कुल बी दुर्ग। जितने लोगों का आंसर दुर्ग आया बिल्कुल सही है, बी आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, छत्तीसगढ़ का प्रयाग किसे कहा जाता है? छत्तीसगढ़ का प्रयाग किसे कहा जाता है? फटाक से कमेंट करना स्टार्ट करें। छत्तीसगढ़ का प्रयाग किसे कहा जाता है? जल्दी से कमेंट करो बच्चों।
कितने लोगों का आंसर आ रहा है? A B C D. चलिए परफॉर्मेंस देखते हैं। आप सभी का अगर परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा तो हम पार्ट टू वीडियो लेकर आएंगे। आप सभी का अगर परफॉर्मेंस अच्छा रहता है हम पार्ट टू वीडियो लेकर आएंगे, वरना नहीं लाएंगे, हम पहले बता रहे हैं, ठीक है। पार्ट वन वीडियो मैं आपको करा दिया हूँ, पार्ट टू वीडियो है यह। पार्ट टू वीडियो अगर चाहते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, सर हमको पार्ट टू वीडियो चाहिए इनका करके, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ के प्रयाग किसे कहा जाता है? राजिम, आरंग, तुरतुरिया, डोंगरगढ़। तो सातवां का बिल्कुल आंसर ए आया है, बहुत सारे नब्बे परसेंट लोगों का आंसर आया है राजिम, ठीक है, तो बिल्कुल सही है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, मंदिरों की नगरी किसे कहा जाता है? मंदिरों की नगरी किसे कहा जाता है? इतना सरल क्वेश्चन देखिए पीएससी एग्जाम में पूछा गया है, पीएससी के एग्जाम में पूछा गया है। तो मंदिरों की नगरी किसे कहा जाता है? आरंग, राजिम, कवर्धा या खल्लारी? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तो मंदिरों की नगरी आरंग को कहा जाता है। जितने लोगों का आंसर आ रहा है ना कमेंट बॉक्स में जल्दी से कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जो लोग तैयारी सिलेक्शन लेना चाहते हैं, हॉस्टल वार्डन की तैयारी, लेबर इंस्पेक्टर की तैयारी, शिक्षक भर्ती की तैयारी, साथ ही आपका एसआई मेंस की तैयारी, बहुत सारे एग्जाम, इसका एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है ना, अंतिम शेष दिन है, तो आप लोग जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा। कितने लोगों का आंसर आरंग आ रहा है? बिल्कुल सही है, आंसर ए होगा बच्चों। चलिए प्राचीन बौद्ध स्थल कहाँ स्थित है? प्राचीन बौद्ध स्थल कहाँ स्थित है? नौवां का प्रश्न बताइए। टोटल हम आज तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं टेस्ट के रूप में ना, टेस्ट दिलाइएगा, टेस्ट देते जाइएगा फटाफट। प्राचीन बौद्ध स्थल कहाँ है? भोरमदेव, डोंगरगढ़, सिरपुर या खल्लारी? कौन सा जल्दी से बताइएगा। सिरपुर आपका प्रसिद्ध बौद्ध स्थल कहाँ है? सिरपुर में, ठीक है, कहाँ है? सिरपुर में। चलिए छत्तीसगढ़ का खजुराहो कहे जाने भोरमदेव मंदिर का निर्माण किस शताब्दी में हुआ है? नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं या बारहवीं? खजुराहो मंदिर जो है ये भोरमदेव मंदिर का निर्माण कौन सा शताब्दी में हुआ है? नौ, दस, ग्यारह या बारह? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। कितने लोगों का आंसर ग्यारहवीं शताब्दी आ रहा है? नाइन्टी परसेंट लोगों को। तो चलिए वही आंसर सही होगा फिर। छत्तीसगढ़ का काशी किसे कहा जाता है? छत्तीसगढ़ का काशी किसे कहा जाता है? जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा। छत्तीसगढ़ का काशी, छत्तीसगढ़ का काशी किसे कहा जाता है? भोरमदेव, रतनपुर, खरौद या सिरपुर? जल्दी से कमेंट करें, आंसर क्या आएगा। छत्तीसगढ़ का काशी खरौद को कहा जाता है। खरौद, खरौद कहाँ है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। आंसर बिल्कुल सही दिया है।
तालाबों का शहर किसे कहा जाता है? तालाबों का शहर, मंदिरों की नगरी आरंग को कहा जाता है। मंदिरों की जो नगरी होता है उसको हम क्या कहते हैं? आरंग कहते हैं। उसी प्रकार आपका आ जाएगा तालाबों का शहर किसे कहा जाता है? तालाबों का शहर रतनपुर, मल्हार, सिरपुर या कवर्धा। तो जल्दी से आंसर दीजिएगा, बिल्कुल सही है रतनपुर। जितने लोगों का रतनपुर आ रहा है वही सही है, रतनपुर। ठीक है, आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, ऊर्जा बहुत ज़्यादा खत्म होता है रिकॉर्डेड क्लास में। ठीक है, तो आप सभी को बिल्कुल मैं सिलेक्शन के तौर पर आपको क्लास करा रहा हूँ। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, SUBSCRIBE कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बिल्कुल दोस्तों, आप सभी के लिए मैं फ्री फ्री क्लास लेकर आता हूँ, मुझे पैसा से कोई मतलब नहीं है, आप बस आपकी तैयारी हो जाए इससे मतलब है मुझे। ठीक है, तो इतना मेहनत करने के बावजूद आप लोगों को लाइक नहीं मिलता तो वीडियो बनाने का कोई इंटरेस्टेड नहीं रह जाता मेरा। ठीक है, इसीलिए कह रहा हूँ कि अगर वीडियो में अच्छा खासा लाइक आ जाता है, आप लोगों का परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, तो मैं ज़रूर पार्ट टू वीडियो लेकर आऊँगा और ऐसे ऐसे वीडियो लेकर आऊँगा जो आपके व्यापम पीएससी में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसीलिए कह रहा हूँ कि अगर आप सभी का कमेंट बॉक्स में अच्छा सा परफॉर्मेंस रहेगा या लाइक में अच्छा सा परफॉर्मेंस रहेगा तो बिल्कुल पार्ट टू वीडियो देखने को मिलने वाला है। देश का प्राचीनतम चतुर्भुज विष्णु मंदिर कहाँ है? विष्णु के जो विष्णु मूर्ति है ना, कहाँ है चतुर्भुज विष्णु मंदिर? रतनपुर, मल्हार, तालागांव या कवर्धा। फटाक से कमेंट करें ना, इतना अच्छा अच्छा क्वेश्चन लेकर आता हूँ टॉपिक वाइज जो आपके एग्जाम में यहीं से प्रश्न पूछते हैं। इसीलिए कह रहा हूँ जो लोग छत्तीसगढ़ की क्लास की तैयारी करना चाहते हैं, छत्तीसगढ़ व्यापम का, पीएससी का है ना, दोनों की क्लास चल रही है। एसआई मेंस की क्लास इसी में आ जाता है पीएससी एग्जाम में, जिसका एग्ज़ाम तीन से चार दिन बचा हुआ है, मतलब सब रिवाइज कर रहे हैं। ठीक है, और जो लोग हॉस्टल वार्डन की तैयारी करना चाहते हैं, हॉस्टल वार्डन LABOUR INSPECTOR की तैयारी करना चाहते हैं, चौंतीस पद है उसका, अट्ठारह जून को एग्ज़ाम है आपका। ठीक है, अट्ठारह जून को एग्ज़ाम है। इसी प्रकार हॉस्टल वार्डन में पाँच सौ प्लस तीन सौ पद वैकेंसी देखने को मिलेगा, यानी कि टोटल सात आठ सौ के आसपास वैकेंसी देखने को मिलेगा। ठीक है, शिक्षक भर्ती का मैं बताया था बारह हज़ार चार सौ नवासी पद है ना। उसी पर फॉरेस्ट गार्ड में भी चौदह से इतना ऊपर आसपास आया, चौदह सौ से ऊपर आसपास आया। ठीक है, इसीलिए कह रहा हूँ जो भी एग्ज़ाम की तैयारी करो अच्छे से करो। देवरानी जेठानी का मंदिर कहाँ है? ताला गाँव में। ताता पानी गर्म जलकुंड कहाँ है? बलरामपुर बिलासपुर कहाँ है? बलरामपुर, कांकेर, रायपुर, बिलासपुर। चलिए A B C D comment करके बताइएगा पंद्रह का आंसर क्या आएगा। ताता पानी जर्म यानी कि कहाँ है जलकुंड आपका? देखिए आंसर ए लिया गया है और आंसर डी लिया गया है, है ना। तो इसमें नाइन्टी परसेंट जा रहा है, इसमें सेवेंटी परसेंट जा रहा है, तो किसमें जाओगे आप लोग? नाइन्टी परसेंट में ना। तो बलरामपुर होगा। ताता पानी जल में गर्म फुहारे का जल।
बलरामपुर। डोंगरगढ़ में किस देवी का मंदिर स्थित है? तो बमलेश्वरी मंदिर। चलिए मैं आप सभी को फटाफट क्लास करवाने जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे क्लास करवाने बाकी है मेरा। अभी दो क्लास बाकी है मेरा, ठीक है। ये तीन क्लास अपलोड हो चुका है, जिसमें का दो क्लास और बाकी है मेरा, कंप्यूटर का, उसके बाद मैथ्स का। अगर आप लोग तैयारी और करना चाहते हैं तो मैं वही कह रहा हूँ, जो लोग SUBSCRIBE किए रहेंगे उसी को नोटिफिकेशन भेजा जा रहा है, मतलब उसी को मैं नोटिफिकेशन भेजने वाला हूँ, बाकी वही को दिखेगा, बाकी को नहीं दिखेगा, आउट आउट हो जाएगा, ठीक है। और जो लोग तैयारी नहीं कर चाहते वीडियो को स्किप कर दीजिएगा। चलिए, प्रसिद्ध चित्रकूट जलप्रपात किस जिले में स्थित है? चित्रकूट ना, ये जो चित्रकूट है आपका सीधा डायरेक्ट बस्तर जिले में स्थित है। कौन से? बस्तर जिले में, ठीक है। उसी प्रकार माँ बमलेश्वरी देवी मंदिर का निर्माण डोंगरगढ़ के किस नरेश ने करवाया था? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या आएगा। माँ बमलेश्वरी देवी मंदिर का निर्माण डोंगरगढ़ के किस नरेश ने करवाया था? राजा वीरसेन, वीरभद्र सेन, बहादुर सेन या अनुग्रह सेन? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, राजा वीरसेन। कौन है? राजा वीरसेन, ठीक है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा आंसर आप लोगों का क्या आ रहा है। छत्तीसगढ़ राज्य के प्राचीनतम मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो छत्तीसगढ़ राज्य का प्राचीनतम मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुआ है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। बूढ़ी खार क्षेत्र, बिल्कुल सही आंसर दिया है बच्चों लोगों ने, बूढ़ी खार। आप सभी लोगों को कमेंट क्यों नहीं आ रहा है? आप सभी को आंसर मालूम नहीं है क्या? आपको आंसर मालूम हो या ना हो, आपको आंसर मालूम हो या फिर ना हो, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। चाहे गलत होगा तो कोई दिक्कत नहीं, हम आपको सही क्लास, सही गाइडलाइंस दे रहे हैं, ठीक है। मैं बार बार कह रहा हूँ आंसर गलत होगा कोई दिक्कत नहीं, आप लोग टेस्ट दीजिए। ये तो आपका असली एग्जाम पेपर नहीं है ना, मैं आपको बता दूंगा। अब एक बार आप सभी कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लग रहा है। मेरा जो वीडियो है अभी लाया हूँ पार्ट वन वीडियो का छत्तीसगढ़ में, ठीक है, कैसा लग रहा है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पार्ट टू वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए, आप लोग कमेंट करके बताओ। पार्ट टू वीडियो आना चाहिए या फिर नहीं आना चाहिए, आप लोग ही बताओ। आप लोग के ऊपर छोड़ दे रहा हूँ मैं, डिसाइड आप ही लोग करो, ठीक है। मेरा कोई मतलब नहीं है, आप मेरा काम है सिर्फ पढ़ाई करवाना, तैयारी करना आप लोगों का काम है। इतना ऊर्जा ख़त्म होता है मेरा भी, तीन तीन चार चार क्लास लेता हूँ मैं। चलिए, क्या क्या राय है आप लोगों को, पार्ट टू वीडियो आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? क्या राय है जल्दी से कमेंट करके बताओ भाई। आना चाहिए, बिल्कुल ठीक है भाई। लेकिन अब आप लोग पार्ट टू वीडियो आना चाहिए बोल रहे हो, लेकिन इस वीडियो पर अच्छा खासा आप लोगों का परफॉर्म आना चाहिए, परफॉर्मेंस आना चाहिए, लाइक आना चाहिए, कमेंट बॉक्स में अच्छा खासा सभी लोगों को आंसर आना चाहिए, है ना, तभी पार्ट टू वीडियो लेकर आऊँगा मैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सामत सरना है, सामत सरना क्या है? मंदिर, झरना, नदी या बांध?
मंदिर है सामतसरना। क्या है आपका मंदिर। पर्यटन स्थल मैनपाट किस प्राकृतिक स्थल पर स्थित है? क्या आएगा आंसर? सतपुड़ा की श्रेणी में। प्रसिद्ध कबरा गुफा छत्तीसगढ़ किस जिले में है? कबरा गुफा ना, जल्दी से बताइए। कबरा गुफा, प्रसिद्ध कबरा गुफा किस छत्तीसगढ़ में है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। क्या आएगा? रायगढ़, बिल्कुल सही है। कैलाश गुफा में किस संत ने तपस्या की थी? कैलाश गुफा में किस संत ने? गहिरा गुरु, बिल्कुल सही। जितने लोगों का आंसर है नाइन्टी परसेंट लोगों का आ रहा है। कमेंट ना करें ना यहाँ पर, बिल्कुल देखिए फालतू फालतू कमेंट ना करें। क्लास चल रही है ना इधर, कमेंट ना करें व्हाट्सएप ग्रुप पर। जो भी पूछना है यहाँ कमेंट बॉक्स में पूछेगा। अंधी मछली के प्रसिद्ध गुफा कौन सा है? अंधी मछली तीरथगढ़, मड़वा, कांकेर या कुटुमसर? बिल्कुल सही है, कुटुमसर अंधनी मछली पाई जाती है। कुटुमसर की गुफा की छत से लटकते स्तंभ किस चीज़ से निर्मित करते? चूना, चूना आएगा। केवरा पहाड़, केवरा नहीं है, कबरा पहाड़ प्रसिद्ध का कारण क्या है? कबरा पहाड़ का जो कबरा पहाड़ है ना आपका चित्रित शैल से संबंधित है। गुरु घासीदास संग्रहालय कहाँ स्थित है? गुरु घासीदास धमतरी, रायपुर, बिलासपुर या महासमुंद? कितने लोगों का आ रहा है आंसर? रायपुर, बिल्कुल सही है, रायपुर आएगा ना, रायपुर होगा इसका आंसर सत्ताईस का बी। कितने लोगों का आया है कमेंट करके बताएं। भारत का प्राचीनतम नाट्यशाला किस जिले में स्थित है? भारत का प्राचीनतम नाट्यशाला रायपुर, सरगुजा, बिलासपुर, राजनांदगांव। क्या आएगा? सरगुजा। कितने लोगों का सरगुजा आ रहा है आंसर? बिल्कुल सही है। छत्तीसगढ़ के प्रथम बायोटेक पार्क आदिवासी बहुल किस जिले में स्थापित किया जा रहा है? सरगुजा, बस्तर, रायपुर, कोरिया। बिल्कुल आंसर ए है सरगुजा, बिल्कुल सही है। आप सभी के लिए लास्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में सर्प ज्ञान केंद्र की स्थापना कहाँ की जा रही है? सर्प ज्ञान केंद्र तपकरा, रायगढ़, कोरिया, अंबिकापुर। जितने भी मेरे चैनल को वीडियो को देख रहे हैं जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, SUBSCRIBE कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, छत्तीसगढ़ में सर्प ज्ञान केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? तपकरा में। तपकरा कहाँ है? जशपुर में। तपकरा कहाँ है? जशपुर जिले में, ठीक है ना, जशपुर जिले में है। तपकरा कहाँ है आपका? जशपुर जिले में।
ठीक है, जशपुर जिले में है सर्प ज्ञान केंद्र है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। ये जो तीस क्वेश्चन है आप सभी का कंप्लीट हो चुका है टेस्ट के तौर पर ना। बाकी का कल हम साठ क्लास लेकर आएंगे, साठ वीडियो, साठ प्रश्न लेकर आएंगे। आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, जल्दी से जाइएगा, वीडियो को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, बेल आइकन घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। जब भी मैं रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँगा ना, नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मिल जाएगा। और भी वैकेंसी तैयारी करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है। आप सभी कमेंट करके बताइएगा कि इस वीडियो को परफॉर्मेंस कैसा लगा। और वीडियो देखना चाहते हो पार्ट टू हम ज़रूर लेकर आएंगे। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि पार्ट टू वीडियो चाहिए कि नहीं। व्हाट्सअप ग्रुप मिल जाएगा या फिर अबाउट पर जाइए, मेरे चैनल के अबाउट में जाइए, वहाँ पर व्हाट्सअप मिल जाएगा नंबर।